हेलो फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel crazy cook master में आपका स्वागत है। तो आज हम आपको बाज़ार से भी स्वादिष्ट, बेहतरीन, लाजवाब red sauce pasta घर पर कैसे बनाते हैं ये बताएँगे, जो बेहद आसान है। तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, तभी आपको रेसिपी समझ आएगी। और जो हमारे चैनल पर नए हों वो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और घंटे के बटन को दबाना। तो इसके लिए हमने ये चार अपने पांच देसी टमाटर, प्याज, लहसुन की कलियाँ, हरी मिर्चें और एक शिमला मिर्च और एक अपने कटोरे में ये पास्ता ले लिए हैं गोल वाले। उबले हुए पानी में हम अपने पास्ता डाल देंगे। मैंने ये पानी पहले ही उबालने के लिए रख दिया था और अब इसमें डाल देते हैं दो तीन टेबल स्पून ऑयल, एक टेबल स्पून अपने नमक। तो हम इनको अच्छे से उबालते हैं दोस्तों। ये देखो हमारे पास्ता अच्छे से उबल चुके हैं। अब हम एक कटोरी में पानी अलग रख लेते हैं, इसका बाद में उपयोग करेंगे। तो ये हमारे पास्ता देखो कितने सॉफ्ट हो चुके हैं और मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ। ये देखो हमारे पास्ता एकदम रेडी हो चुके हैं। अब हम छान लेते हैं दोस्तों। ये देखो छानने के बाद हमको क्या करना है, इसमें लगातार ठंडा पानी चलाते रहेंगे। ठंडा पानी चलाने से क्या होता है, एक तो ये हमारे पास्ता जल्दी ठंडे हो जाते हैं और दूसरी बात ये आपस में चिपकते नहीं हैं। ये जैसे हैं खिले खिले वैसे ही रहते हैं। तो आप भी ठंडे पानी से धो लेना। और इसके बाद हम अपने बर्तन में लगभग चार पाँच टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल, एक टेबल स्पून अपने जीरा डाल देते हैं और उसके बाद अपने ये हरी मिर्ची डाल देंगे। हरी मिर्ची के तुरंत बाद ही हम इसमें डालते हैं अपने ये प्याज। इनको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं और उसके बाद अपने डालते हैं लहसुन का पेस्ट, इसको भी अच्छे से पकाते हैं। और उसके बाद अपने टमाटर, और टमाटर के तुरंत बाद मैं नमक डालता ही हूँ। नमक डालने के बाद हम इनको अच्छे से फ्राई करते हैं। ये देखो फ्राई करने के बाद हम इसमें डालते हैं वन टेबल स्पून अपने चिली फ्लेक्स, एक पिंच अपने हींग, वन टेबल स्पून अपने हल्दी पाउडर, दो टेबल स्पून अपने धनिया पाउडर और वन टेबल स्पून अपने ये गरम मसाला और थोड़ी सी काली मिर्च, ये अपने सौंठ पाउडर। इन सभी को हम अच्छे से अब फ्राई करते हैं। ये देखो फ्राई करने के बाद हमको क्या करना होता है दोस्तों, हम इसमें डाल लेंगे अपने बारीक कटे हुए अपने ये शिमला मिर्च और इनको भी अच्छे से फ्राई करते हैं। ये देखो फ्राई करने के बाद डालेंगे हम इसमें टमाटर Sauce और उसके बाद डालते हैं अपने ये मेयोनीज। दोस्तों टमाटर Sauce के बिना तो पास्ता अधूरे होते हैं, तो हम टमाटर Sauce कम ज़्यादा कर सकते हैं। और उसके बाद ये अपना पानी जो कटोरी में लिया था और मैजिक मसाला, इन सभी को अच्छे से पकाते हैं। ये देखो हमारा पानी पक चुका है।
तो उसके बाद हम डालते हैं इसमें अपने ये पास्ता। और दोस्तों, पास्ता डालने के बाद हम क्या करेंगे, इनको अच्छे से मिलाएंगे। और मिलाने के बाद हमको क्या करना है, आप Sauce को कम बत्ती कर सकते हो। जो टमाटर Sauce होता है ना, उसको आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो। मैं कम खाता हूँ तो इसलिए मैंने कम डाला है। और ये हमारे पास्ता बन चुके हैं। इसमें हम और यूनिक फ्लेवर लाने के लिए हम इसमें डालेंगे अपने चीज़। और चीज़ हमारे पास दोस्तों ये क्यूब है, तो हम इनको ग्राइंड करके एक ऐसे कस के डालते हैं। ये देखो दोस्तों, चीज़ डालने से क्या होता है, हमारे जो पास्ता होते हैं ना, उनमें अलग ही फ्लेवर आता है। इतना बेहतरीन फ्लेवर आता है। आप एक बार चीज़ वाले पास्ता ऐसे बना के खाना, फिर बताना, देखना कैसा फ्लेवर आता है। हमने ये चीज़ डाल दी है। चीज़ डालने के बाद दोस्तों हम क्या करते हैं, इसको दो मिनट के लिए ढक के छोड़ देते हैं। ढक के छोड़ने से क्या होता है, हमारी चीज़ मेल्ट हो जाएगी। ये देखो हमारी चीज़ भी मेल्ट हो चुकी है। तो हम इनको क्या करते हैं, अच्छे से मिलाते हैं। ये देखो चीज़ अच्छे से मिल जाएगी तो सभी पास्ता में अपना अलग ही फ्लेवर आएगा। ये देखो मिलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक और फ्लेवर। उससे क्या होता है, हमारे पास्ता है ना ये वाले जो बेहतरीन बनते हैं, ये है अपना ओरिगेनो, जो अपने पिज़्ज़ा पे छिड़कते हैं ना वो वाला ओरिगेनो। इसका क्या होता है दोस्तों, इसके मिलाने से अपना जो टेस्ट होता है ना वो अलग ही आता है। आप एक बार इसी तरह घर पर बनाना और ट्राई करना, देखना कैसा स्वाद बनता है। और इसके बाद हम क्या करेंगे एक लास्ट स्टेप। दोस्तों ये वाली स्टेप है बेहद ही यूनिक। इससे क्या होता है, जो हमारे जो पास्ता होते हैं ना, उसके खाने में चार चांद लग जाते हैं। चार चांद कैसे, ये हम इसमें अपना नींबू छिड़कते हैं। देखिए दोस्तों, जो अपना नींबू होता है ना, उसका थोड़ा सा रस लेते हैं और ऐसे छिड़क देते हैं। दोस्तों ये नींबू का जो रस होता है ना, उससे इसके अंदर इतना तगड़ा फ्लेवर आता है। एक बार आप बनाओगे घर पर और खाओगे ना, तो आपको बार-बार खाने का मन होगा। दोस्तों हमारे red sauce pasta की वीडियो तैयार है, तो अब हम करते हैं इसकी टेस्टिंग। दोस्तों आप टेस्टिंग करते समय Red Sauce और डाल सकते हो। और दोस्तों हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को आप लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और घंटे के बटन को दबाना न भूलना। दोस्तों तब तक के लिए आप देखते रहिए हमारे चैनल Crazy Cook Master के साथ। हम आपके लिए ऐसी बेहतरीन लाजवाब ऑथेंटिक वीडियो लाते रहेंगे। तब तक के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें, यूं ही प्यार और प्रेम देना। जय हिंद, जय भारत।